तो आज हम उनको बताएँगे कि बरसात के मौसम में भिंडी की खेती कैसे करें, जिससे वो लाभान्वित हो सके।
कृषि विशेषज्ञ कहते हैं कि बरसात में भिंडी की मांग काफ़ी अधिक होती है। ऐसे में अगर वैज्ञानिक विधि से इसकी खेती की जाए तो कम लागत में भी अधिक मुनाफा कमाया जा सकता है।
आप झारखंड के किसी भी कोने में सफलतापूर्वक भिंडी की खेती कर सकते हैं। जल निकास की व्यवस्था अच्छी रखिएगा, अन्यथा रोग वगैरह के प्रकोप आपको ज़्यादा झेलना पड़ सकता है। पोषक तत्व की कमी से भी जो रोग होते हैं उनकी आपको बहुतायत भिंडी में नजर आ जाएगी। आप जो भिंडी में खास कर एक रोग देखते होगा कि फल पीले हो जाते हैं, डंडे पीले नहीं होते हैं, डंडा पीला होगा तब एक अलग रोग है, फल पी, फल पीले हो जाते हैं केवल, तो वो एक पोषक तत्व की कमी से होता है और जहाँ पर पानी जमेगा वहाँ पर अवश्य ये समस्या होगी, इसलिए पानी जल निकास की व्यवस्था अच्छी हो वैसा पर आप खेती कीजिए। एक अच्छी किस्म के तौर पर आप काशी वरदान का प्रयोग कर सकते हैं। काशी वरदान 14 से 15 टन प्रति हेक्टेयर आपको उपज उपलब्ध कराता है और इसको आप खेती करके आ, अच्छा आमदनी 14 से 15 टन प्राप्त कर सकते हैं। लगाने के लिए दूरी आपको बरसात के मौसम में 60 सेंटीमीटर यानी कि 2 फुट के दूरी पर लाइन खोलिएगा और एक लाइन में एक एक फुट के अंतराल पर एक एक बीज डालिएगा, दो दो बीज नहीं एक एक बीज डालिएगा। बीज डालने के पहले आप एक रात पहले भिंडी के बीजों को आप पानी में डाल दीजिए, फूलेंगे भी और जो भारी होंगे, जो कि सही बीज होंगे वे नीचे बैठ जाएँगे, जो हल्के बीज होंगे किसी भी कारणों से वो जो कि जन्मने में असफल होने वाले हैं वो ऊपर आ जाते हैं, तो उनको हटा करके आप नीचे वाले बीजों को आप बो दीजिए।
बरसात में भिंडी की बुआई जून जुलाई में की जाती है। बरसात के मौसम की भिंडी की फ़सल देर से लगती है। भिंडी की खेती के लिए बलुई और दोमट मिट्टी दोनों ही उपयुक्त मानी जाती है।
कीटनाशी है इमिडाक्लोप्रिड, एक लीटर पानी में एक एम एल घोल करके बीज को रात भर ही किए, सुबह में निकाले, उसको बेविस्टिन से उपचारित किए, आधा घंटा तक उसको छोड़ दिया, आधा घंटा के बाद फिर 10 मिनट के लिए इस दवा से उपचारित करेंगे और तब बुआई करेंगे। इससे क्या होगा कि आपको पौधों में कीड़े भी बहुत कम लगेंगे और या बाद में आपका दवा का छिड़काव का भी जो संख्या होगा वो कम हो जाएगा।
भिंडी की अच्छी उपज के लिए सबसे पहले अच्छी तरह से खेत की जुताई कर दें और उचित मात्रा में कंपोस्ट खाद डालने के बाद फिर से खेत की जुताई करवा दें, ताकि खाद मिट्टी में अच्छी तरह से मिल जाए।
ये जो मैं बताया आपको काशी वरदान, ये किस्म दो रोग, एक है कि पीत सिरा मोजाइक जिसको कि येलो वेन मोजाइक भी कहते हैं अंग्रेजी में, और दूसरा कि पत्र कुंचन, लीफ कर्लिंग, ये दोनों के प्रति रेसिस्टेंट वैरायटी है। इसमें बहुत ही कम मैक्सिमम 10 प्रतिशत आपको रोग लगने की संभावना होगी या नहीं लगेगी, जिससे कि आपको आपको अच्छा बाजार भेजने लायक फल इससे मिलेंगे। इसके सिवाय में किसान भाइयों, आपको ये जो है सो जो मैक्सिमम जो कीड़े लगते हैं भिंडी में, उसके प्रति भी ये सहिष्णु किस्म है, इसलिए इसकी खेती की जाए। इसके सिवाय एक और किस्म है काशी लालिमा, इसकी भी खेती है, 2019 की वैरायटी है, फरवरी 19 में रिलीज हुआ है, इसकी भी खेती कीजिए, ये भी आपको उपज उतना ही देता है। एक हेक्टेयर के लिए बीज का मात्रा 8 किलो काफ़ी है।
भिंडी के बीजों को खेत में लगाने से पहले कार्बेंडाजिम्स का छिड़काव कर लें। जानकार कहते हैं कि वैसे तो बरसात के मौसम में भिंडी की खेती के लिए कई उन्नत किस्में बाजार में उपलब्ध हैं, लेकिन पूसा सावनी, प्रभनी क्रांति, पूसा ए चार और पंजाब सात समेत उनमें से सबसे बेहतर है।
बरसात के दिनों में हम इसके लिए पोषण क्या करेंगे, तो पोषण के लिए किसान भाइयों, अगर आप इन किस्मों का व्यवहार करते हैं तो 100 किलो नाइट्रोजन, 50 किलो फास्फोरस और 50 किलो पोटास आपको अपने खेतों में डालना है। साथ ही साथ करीब करीब 20 से 25 टन आपको इसमें जैसो सड़ा कंपोस्ट आप खेतों में प्रयोग कीजिए। सड़ा कंपोस्ट जुताई आरंभ करता है उसमें डालिए, और जो केमिकल फर्टिलाइजर है इनका जो अंतिम जुताई करते हैं उसमें आप डालिए, इससे आपको अच्छा मिलेगा। अच्छा, जो आप नाइट्रोजन डाल रहे हैं वो आधा हिस्सा बीज लगाने समय डालिए और 25 प्रतिशत जो है सो बीस दिन के बाद और फिर पच्चीस प्रतिशत बीस दिन के बाद आप डालिएगा तो आपका बहुत अच्छा उपज होगा। इनके अलावा में किसान भाइयों आपको इस एक और पोषक तत्व याद रखिएगा, बोरेक्स। बोरेक्स चार दस किलो प्रति हेक्टेयर के दर से आप ये रासायनिक खाद के समय ही अंतिम जो जुताई करते हैं उसमें डालिए, ताकि बोरन के कमी से होने वाला इसमें कोई रोग न लगे।